नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical success planner में। तो फाइनली दोस्तों, एक लंबे इंतज़ार के बाद आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए और डिप्लोमा पास स्टूडेंट के लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल के आ चुकी है। बहुत ही बम्पर रिक्रूटमेंट DFCCIL की तरफ से, dedicated freight corridor corporation of India limited की तरफ से बहुत ही बम्पर वैकेंसी निकल के आ चुकी है और इसका फुल Notification जारी कर दिया गया है। तो जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं, जिसके पास पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुली फिल कर पा रहे हैं, वो इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। इस मौके को हाथ से ना जाने दें। बहुत ही अच्छी जॉब रहने वाली है DFCCIL की तरफ से। तो आइए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलते हैं इसके ऑफिशियल Notification की तरफ। Notification देखने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं इसके ऑफिशियल Notification की तरफ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, dedicated freight corridor corporation of India limited Bharat सरकार का उपक्रम है ये। यहाँ से इसका फुल Notification आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, आप देख पा रहे होंगे। ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं कुछ इम्पोर्टेंट डेट की। तो इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो डेट है वो 20 तारीख से फॉर्म फिलअप होना शुरू हो रहा है और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो उन्नीस छः यानी 19 तारीख को इसकी लास्ट डेट है। Date of opening of window for application for correction, अगर आपका फॉर्म गलत हो गया है उसके करेक्शन के लिए भी डेट यहाँ मेंशन किया गया है। और इस बार जो ये डीएफसी है ये दो एग्ज़ाम ले रही है। इसके पहले केवल एक ही एग्ज़ाम होता था, लेकिन इस बार से दो एग्ज़ाम करा रही है। यहाँ आप देख पा रहे होंगे। तो दो एग्ज़ाम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। तो पहला एग्ज़ाम जो इसका है वो देख पा रहे होंगे अगस्त 2023 में है और सेकंड स्टेज का जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वो दिसंबर 2023 में है। और टेनमेंट शेड्यूल कंप्यूटर बेस्ड जो इसका जो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है सी बी ए टी, वो भी मार्च 2024 में। तो यहाँ पर सारा चीज़ जो डेट है वो मेंशन कर दिया गया है। अगर आप चाहें तो इसे स्क्रीनशॉट करके ले सकते हैं, अपने लिए रख सकते हैं, या आप चाहते हैं इस नोटिफिकेशन को फुली डाउनलोड करके रीड करना तो आप इसके ऑफिशियल साइट पर भी जाके इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं कैटेगरी वाइज डिटेल नोटिफिकेशन जो कि निकल के आई है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो पोस्ट है एजुकेटिव, यहाँ पर जो सैलरी है इसका स्केल देख पा रहे होंगे तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार, तो काफ़ी अच्छी सैलरी। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात कर लें तो एजुकेटिव सिविल में टोटल वैकेंसी आप देख पा रहे होंगे पचास है, जिसमें यूआर के लिए चौबीस हैं, एससी के लिए पाँच हैं, एसटी के लिए तीन हैं, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन और ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच है। इसमें आपको तीन साल का डिप्लोमा चाहिए जो कि सिविल में होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए, बगैर इसके आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। अगली पोस्ट जो निकल के आ रही है एजुकेटिव इलेक्ट्रिकल के लिए, टोटल वैकेंसी जो है वो तीस है, जिसमें यूआर की बात करें तो यूआर में चौदह सीट हैं, एससी में चार सीट हैं, एसटी में दो सीट हैं, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आठ सीट हैं और ईडब्ल्यूएस में दो सीटें हैं। इसमें इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए इस पोस्ट के लिए आपके पास तीन साल का diploma in electrical, electronics, electrical and electronics, power supply instrument, control, industrial electronic, मतलब इतने सारे जो कोर्सेज हैं आप देख पा रहे होंगे, इनमें से किसी में भी एक में अगर आपके पास डिप्लोमा है साथ ही साठ परसेंट मार्क्स के साथ, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। बात कर लेते हैं अगली पोस्ट की, executive operation and business development. Total vacancy की बात करें तो दो सौ पैंतीस, काफ़ी बम्पर वैकेंसी है इस पोस्ट के लिए, लाजवाब पोस्ट, मस्त ऑफिस वाला। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लिए आपके पास ग्रेजुएशन विथ यानी साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास ग्रेजुएशन होना ही चाहिए। अगर आपके पास पचास या पचपन परसेंट है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं हैं, इस बात को ध्यान देंगे आप लोग। बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो जिसमें से यूआर के लिए संतानवे सीट है, एससी के लिए पैंतीस, एसटी के लिए सत्रह, ओबीसी के लिए तिरसठ और ईडब्ल्यूएस के लिए तेईस।
तो काफ़ी अच्छी पोस्ट। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं एजुकेटिव फाइनेंस के लिए टोटल चौदह सीट निकल के आ रही है। यूआर की बात करें तो आठ, एससी की बात करें तो एक, एसटी की बात करें तो एक, ओबीसी की बात करें तो तीन और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो एक सीट है। इसमें भी जो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, तीन साल का बैचलर डिग्री जो कि साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास पास आउट होना चाहिए। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं एजुकेटिव ह्यूमन रिसर्च यानी एचआर डिपार्टमेंट से ये वैकेंसी टोटल नौ नौ उन्नीस पोस्ट है, जिसमें यूआर के लिए दस हैं, एससी के लिए दो हैं, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए पाँच और ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है। इसमें आपके पास तीन साल का bachelor of business admission, BBA, bachelor of management institute, BMS HR, personnel management, इन ये चीज़ मांगा गया है। साथ ही आपके पास साठ परसेंट मार्क्स के साथ, अगर साठ परसेंट मार्क्स से कम है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हैं। बात कर लेते हैं अगली पोस्ट की, जो कि एजुकेटिव इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसमें टोटल छः सीटें हैं और यहाँ पर यूआर की बात करें तो चार, एससी की बात करें तो एक, एसटी में कोई सीट नहीं है, ओबीसी में एक और ईडब्ल्यूएस में भी कोई सीट नहीं है। इसमें भी आपके पास तीन साल का बैचलर डिग्री मांगा गया है, जो कि कंप्यूटर एप्लीकेशन बीसीए में होना चाहिए। तीन years electrical engineering, electrical diploma in computer science, information technology, electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication, networking from organisation university institute with not less than sixty percent marks. तो यहाँ पर जो भी चीज़ मांगा गया है आप देख पा रहे होंगे, उसमें साठ परसेंट मार्क्स के अलावा आपके पास पास आउट होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात कर लेते हैं जूनियर एजुकेटिव। तो ये जो पोस्ट है ये आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए है। बात कर लेते हैं जूनियर एजुकेटिव के स्केल की, तो पच्चीस हज़ार से लेके अड़सठ हज़ार तक आपका सैलरी रहने वाला है। लेवल फाइव की जॉब है। बात कर लेते हैं जूनियर एजुकेटिव इलेक्ट्रिकल में, तो टोटल वैकेंसी की बात करें तो टोटल चौबीस सीटें हैं, जो कि यूआर की बात कर लें तो बारह, एससी की बात करें तो तीन, एसटी में one, OBC non creamy layer में छः और ईडब्ल्यूएस में दो सीट हैं। इसमें मैट्रिकुलेशन यानी दसवीं साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास पास आउट होना चाहिए। साथ ही साथ आपके जो आईटीआई हैं उसमें भी साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए। यहाँ आपको दिखाया गया है, इसे आप अच्छे से रीड कर लेंगे। नीचे हम लोग स्क्रॉल करेंगे, बात कर लेते हैं जूनियर एजुकेटिव सिग्नल और टेलीकम्युनिकेशन के लिए। तो इसमें भी टोटल वैकेंसी की बात करें तो 148, जिसमें जनरल की बात करें तो बासठ है, यूआर में बासठ, एससी में बाईस, एसटी में ग्यारह, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर इसमें उनतालीस सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए चौदह सीट है। इसमें भी आपके पास दसवीं साठ परसेंट मार्क्स के साथ दो साल का आईटीआई मांगा गया है, जिसमें कई सारे ट्रेड के बच्चों को मौका मिला है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर trade wise mechanic, mechanic electronic, उसके बाद पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद fitter, wireman, electrician, information technology, तो कई प्रकार के ट्रेड के बच्चों को यहाँ पर मौका मिला है। तो काफ़ी अच्छी जॉब है ये आईटीआई पास स्टूडेंट के लिए, बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल के आई है डीएफसी की तरफ से। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं, बात करते हैं जूनियर एजुकेटिव मैकेनिकल में टोटल नौ सीटें आई हैं, जिसमें यूआर की बात करें तो छः हैं, एससी की बात करें तो एक, एसटी की बात करें तो जीरो, ओबीसी की बात करें तो दो और ईडब्ल्यूएस में कोई भी सीट निकल के नहीं आ रही है यहाँ से। यहाँ भी आपके पास दसवीं में साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए, साथ ही साथ आईटीआई मांगा गया है, जो कि इसमें भी आपके पास साठ परसेंट मार्क्स के साथ आईटीआई पास आउट होना चाहिए। नीचे हम लोग स्क्रॉल कर लेते हैं। नीचे हम लोग स्क्रॉल करेंगे, बात करेंगे एज की। तो अगर आप एजुकेटिव पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एज लिमिट 18 से 30 है। मिनिमम एज आपका 18 होना चाहिए और मैक्सिमम एज 30 होना चाहिए। और एज की जो गणना है वो एक सात दो हज़ार तेईस से की जाएगी। अगर आप जूनियर एजुकेटिव पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास मिनिमम एज 18 है और मैक्सिमम 30 साल है। एज में जो छूट है वो यहाँ पर दिया गया है, आप देख पा रहे होंगे। अगर आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल का छूट यहाँ पर मिलने वाला है, पाँच साल की छूट है। अगर आप ओ बी सी हैं तो तीन साल, और अगर आप पी डब्ल्यू डी हैं तो पंद्रह और तेरह years P W D candidate belong S C S T and O B C. अगर आप एस सी एस टी हैं तो पंद्रह साल और अगर आप ओ बी सी हैं तो तेरह साल की छूट यहाँ पर मिलने वाली है। बात कर लेते हैं इसके फॉर्म फीस की। तो नीचे हम लोग स्क्रॉल करते हैं।
ये आप देख पा रहे होंगे एग्जामिनेशन फ़ीस। अगर आप एजुकेटिव चाहे जूनियर एजुकेटिव हैं, यू आर यानी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार फीस मांगा गया है। तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए नोटिफिकेशन के साथ। तब तक जय हिंद।